नमस्कार दोस्तों, Brahmaputra Infrastructure लिमिटेड के क्यू के रिजल्ट आ चुके हैं और यहाँ पे आप जितने भी अमाउंट देख पा रहे हो सारे करोड़ में और यहाँ पे ये प्रीवियस ईयर का रिजल्ट है, ये प्रीवियस क्वार्टर का यहाँ पे है और ये इस क्यू का रिजल्ट यहाँ पे मेंशन है। और अगर हम इनकम की बात करें तो जो लास्ट टाइम कंपनी ने इनकम जनरेट की थी वो 93 करोड़ थी और वो अब इनकम घट करके 52 करोड़ के आसपास पहुँच चुके हैं। और प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से भी देखें तो इनकम में गिरावट है ईयर ऑन ईयर और क्वार्टरली वाइज दोनों केसेस में इनकम में गिरावट है। और अगर हम एक्सपेंस देखें तो दोस्तों ये एक्सपेंस है, जो लास्ट टाइम एक्सपेंस थे कंपनी के वो लगभग 80 करोड़ थे, उससे घट करके 47 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। और प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से भी एक्सपेंस कम है। और अगर हम नेट प्रॉफिट देखें कंपनी का तो दोस्तों ये है प्रॉफिट फॉर द पीरियड. और जो लास्ट टाइम जो कंपनी का प्रॉफिट था नेट प्रॉफिट वो लगभग ढाई करोड़ था, दो करोड़ अड़सठ लाख। और प्रीवियस क्वार्टर में भी देखें तो लगभग सवा चार करोड़ था। और इस क्वार्टर में जीरो पॉइंट एट फाइव यानी कि सिर्फ पिचासी लाख रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ कंपनी का। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टरली वाइज एक बहुत ज़्यादा बड़ी गिरावट है नेट प्रॉफिट में। और अगर हम ईपीएस भी देखें तो दोस्तों ईपीएस भी उसी हिसाब से डिक्लाइन हो चुका है, जीरो पॉइंट नाइन फोर से ये घट के जीरो पॉइंट टू एट हो चुका है और प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से भी काफ़ी डाउन है। तो दोस्तों इस शेयर में अभी काफ़ी गिरावट हो सकती है क्योंकि नेट प्रॉफिट काफ़ी डाउन है कंपनी का। तो अभी मंडे के दिन देखते हैं कंपनी का शेयर का रिएक्शन क्या रहता है। अगर हम कंपनी के चार्ट पैटर्न की तरफ जाएँ तो दोस्तों अगर हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न देखें तो फ्राइडे के दिन इस कंपनी ने zero point eight two percent के रिटर्न दिया है इस शेयर पे। और पाँच दिन की अगर बात करें तो पाँच दिन में नेगेटिव रिटर्न है, minus zero point eight nine percent के नेगेटिव रिटर्न इस शेयर ने दिया और एक महीने में बारह परसेंट के रिटर्न इस शेयर ने दे दिए हैं। और अगर हम छः महीने की बात करें तो फिफ्टी एट परसेंट के रिटर्न दे दिए हैं और एक साल में लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट के रिटर्न इस शेयर ने दे दिए हैं। तो एक साल के हिसाब से तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है, पर अगर आप मैक्सिमम इसमें देखोगे और पहले पाँच साल का अगर हम देखें तो 82 परसेंट लगभग 100 परसेंट के आसपास जाते जा रहे हैं रिटर्न। और अगर मैक्सिमम देखोगे तो ये शेयर आज तक रिकवर नहीं हुआ, ऑल टाइम हाई से भी ये 40 परसेंट डाउन है। ये शेयर एक टाइम पे लगभग 74 के आसपास था, उसके बाद से लेकर अभी तक ये रिकवर नहीं हो पाया। ये एक छोटी कंपनी है दोस्तों, इसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो एक सौ अट्ठाईस करोड़ है। दोस्तों ये थे Brahmaputra Infrastructure लिमिटेड के क्यू के रिजल्ट। और अगर 10 साल की भी बात करें तो ये शेयर नेगेटिव में ही है, 40 परसेंट डाउन है, आज तक रिकवरी नहीं हो पाई है। तो ये थोड़ा रिस्की शेयर है, तो आप इस थोड़ी सी दूरी बना के रखें जब तक ये कंपनी एक स्टेबल प्रॉफिट में नहीं आती है।